ज्वाली के तिरलोकपुर में जबरन एक पुष्टैनी मकान पर कब्जा करने का मामला प्रकाश में आया है आपको बता दे कि तिरलोकपुर गाउं के रहने वाले गजिंदर सिंग ने आरोप लगा है कि कुछ प्रभावशाली लोग जोर जबरदस्ती उनके पुष्टैनी मकान पर कब्जा कर मकान को रिपेर करने से रोक रहे हैं गजिंदर सिंग ने बताया कि उसने तिरलोकपुर के महाल नवाश शहर में 1991 में जहांजरी देवी से बतोर इकरार नामा करके ये मकान खरीदा था तबी से उसका माल काना हक चला आ रहा है अब ही उसका मकान काफी जरजर हो गया है उन्होंने बताया कि जब उन्होंने इसका रिपेर का काम शुरू किया तो गाउं के कुछ लोगों ने इस मकान पर अपना हग जताते हुए मकान का रिपेर कारे जबरन रुकवा दिया और लडाई जगडा करते हुए जान से मारने की धमक्या भी दी गजंदर सिंग ने बताया कि इस दोरान अज्यात लोगों ने उनके मकान का ताला भी तोड़ दिया है तदा कुछ सामान भी गायब है बताते चले कि गजंदर सिंग ने इस बारे में एक शिकायत पुलिस थाना जवाली में दी है वह उन्होंने प्रशासन से मांग की है कि उन्हें ने आए दिया जाए कर दें हमारी बास काम को रोका हुए लोने ना अजी तो अंधर वा और जो लोक ता लगा हुआ उसको बीनोंने तोड़ दिया है उन्हें आम दर से समान भी थोड़ा चोरी हो गया हमारा पहले आपके पटी का सिर्फ होड़ेंगे और आपका खोड़ेंगे और मिस्टी मजदूर को अंदर लेके इनोंने किटनैप किया हुआ था तो किटनैप करके उनों बोलते हैं कि उनको पैसे दिया है या कुछ किया है क्या हूँ नहीं हमें मालूं तो आज ही बिना देर किये अपने सपनों का घर बुग करें